क्या खाई हो?
अरे का खैनी है समोसा तो खैनी है।
काहे तुम समोसा खा के मुंह चोखा नहीं बना ले हाँ लेकिन पूरी सब्जी खत्म हो गया था।
गन्नी पूरी खाए।
जॉगिंग ही कर रही थी तब तक कुछ लोगों ने मुझे पहचाना, Gaonkishanti, gaonkishanti, प्लीज़ हमें ज्वाइन करें। और वहाँ पे इंडिया टीवी के आ, जी जो जी न्यूज़ का जो चैनल है यूपी उत्तराखंड का, उस पर मैं लाइव आई।
इंडिया टीवी नहीं जी जी नहीं।
फाइनली मैं टीवी पे आई, वो भी न्यूज़ चैनल पे। मतलब मैं अपनी एक्साइटमेंट, अपनी जो खुशी है वो अपने शब्दों में बयान नहीं कर सकती। मैं ऐसे ही ऐसे ही देखिए नॉर्मल से ऐसे जूड़ा बना के, तो कोई प्लान नहीं था, ऐसे ही हम लोग आए अस्सी पे। और यहाँ आने के बाद मतलब एक सपने में से एक बहुत बड़ा सपना, अभी मैं बात कर रही थी और तब तक ये चीज़ें पूरा हो गई। मतलब ये एक सपने जैसा ही लग रहा है। चारों तरफ आप सब देखेंगे तो यहाँ पे।
बिना झुके आदरणीय प्रधानमंत्री जी का मार्गदर्शन और उनका नेतृत्व।
हेलो गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? और आज मैं स्वागत करूंगी किचन से, अपने किचन से नहीं, ये भी मेरा ही, अपने किचन से नहीं, ये भी मेरा ही किचन कहेंगे। तो आ, कल तो हो गई है शुरुआत एक नए दिन की, एक नए ब्लॉग की। और ऐसे ब्लॉग मैं यहाँ आके बनारस में कम ही शेयर करती हूँ, क्योंकि मैं कुछ काम ही नहीं करती यहाँ पे, पूरा दिन बस आराम आराम अपनी सेवा। लेकिन आज अब पहले कोरोना था तो आती थी तो उनका कोचिंग बंद हुआ करता था, अभी वो लोग चले गए हैं कोचिंग। आठ बजे से लेके उनका तीन बजे आएंगे। तो बस मैं और अरु बचे हैं घर में और कोई नहीं है। खाना तो बनाना पड़ेगा, पेट पूजा तो करनी पड़ेगी, क्योंकि उनका तो टिफ़िन आता है मेरे बहन लोगों का। बचे हम दोनों। तो आज कैसे मैं यहाँ पे अकेले घर में बोर हो रही हूँ और ऊपर से खाना भी मुझे बनाना है अपने लिए, अपने लिए बस और अरु के लिए। तो रूटीन वगैरह शेयर करूँगी कैसे एक छोटे से कमरे की ज़िंदगी कैसे होती है, सिर्फ एक कमरे की, जिसमें हम अभी पाँच छः लोग हैं। तो वो चीज़ कितनी आ, मतलब जितनी सुनने में और दूसरों का, वैसे अब मैं आज आपको दिखाऊंगी कितनी कैसी होती है वो ज़िंदगी। तो पहले मैं नहा धो लूँ, अभी मैंने कुछ नहीं किया और खूब सोया है, आंखें एकदम सोने की वजह से आज आंखें सूजी हैं। तो थोड़ी देर में मैं मिलती हूँ आप सबसे। देखिए मैंने काटी है सब्जी और शहर में ना एक बात अच्छा होता है, दस रुपए का भी दूध मिल जाता है, वरना गांव में तो दस रुपए का कोई नहीं देगा, बोलेगा आधा किलो लो, एक किलो लो। अब वो लोग है नहीं ना, तो मुझे कुछ चीज़ें मिल ही नहीं रही है, चाकू नहीं मिल रहा, जो छीलते हैं ना वो छिलनी नहीं मिल रहा था, कितना मुश्किल से ढूंढी हूँ।
और बजने को है दो। और अरम्या को देखिए क्या बना दी अरु?
कलर कर रही हूँ।
कलर कर रही है वो बैठे बैठे। और हम लोग ऐसा हुआ है ना कि हम लोग बोर हो रहे हैं। मैंने खाना भी बना लिया, थोड़े बहुत बर्तन थे भी वो भी धो लिया, बाल बनाने जा रही थी। और मैं दिखा रही थी ना कि एक छोटे से रूम में कैसी सारी चीज़ें होती है। देखिए एक छोटा सा किचन है, ये नहीं कह रही कि मेरी बहनें ही पढ़ रहे हैं, जितने भी स्टूडेंट जो लाइफ होती है वो ऐसी ही होती है कि कैसे हम लोग अपने घर को अपने फैमिली से दूर होते हैं, अपने कैरियर के लिए, अपने कुछ अपने सपने, कुछ अपने माँ बाप के सपने भी होते हैं पूरा करने के लिए। अभी इन्होंने ये अलमारी ली है, ये देखिए ये वाली, इसको मैं ओपन करके दिखाऊंगी तो कपड़े ही होंगे और कुछ तो नहीं है, कपड़े हैं सारे में कपड़े भरे हैं इनके। तो अभी लिया, वरना इसके लिए भी मतलब वैसे था। इस वाले ड्रॉअर में में यही चीज़ें हैं स्किन केयर की। मेकअप तो ये लोग करते नहीं है, तो मेकअप की चीज़ें ज़्यादा है नहीं इनके पास। तो ऐसे करके लगता है कि आ गई हैं मेरी बहनें।
पानी लेनी जो तोरा के लाइब्रेरी से।
लाइब्रेरी से पानी ना हमरे बोतल है छूट गया रहा।
ना पानी लेनी है तो के आरओ का पानी ना चाहत रहो ना। करो।
आरओ का पानी मुझे थोड़ा सा दिक्कत होता है तो ये लोग मुझे पानी भर के ए बुच्ची, ए बुच्ची तो हनी का नारा लिए सुनता मिस कहनी है कुछ नहीं खींचा खैले।
ये मैं चुए लागल उ कनी कि दो भरा गई। पानी मत पीना, वो बीमारी हो जाएगा। दो घंटा सब्जी ना बनल बेटा।
सब्जी बन गई बा, गरम करता नहीं, बस बस पकड़ के बस इसको देखिए। <laughs> संतरा छील के ये खाएगी। खाना खाना रोटी सब्जी बनौले बनी तो इनका तो टिफिन आता है, मैंने अपने लिए बनाया।
अरे रहे दो।
सब लोग खाना खाएंगे फिर चली जाओगी तुम पढ़ने। इस तो मत ना खा लौकी ना खैबू तो। हाँ सुतल सुतल लौकी ना खइयन। ये जाएगी फिर से पढ़ने के लिए चली जाएगी, इसके एग्जाम आ रहे हैं, इसका कोचिंग सेकेंड शिफ्ट जो है वो स्टार्ट होगा। अभी खाना खाने के लिए आई हैं। लकड़ी है ये, हड्डी है। और आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने बोला कि दी आप अपने बिल्कुल मम्मी की तरह हो, बिल्कुल मम्मी की टू कॉपी हो, ऐसा करके। तो सारे लोग हम लोग जो बहनें हैं ना वो अपने मम्मी पे ही गए हैं। हाँ थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत। और लोग आप लोग मुझसे पूछते हैं आप इतनी सुंदर दिखती हैं ऐसी वैसी, तो बस मेरी मम्मी बहुत अच्छी दिखती थी, इसलिए माँ अपने बच्चों में ही, आ, बच्चे अपनी माँ में जाते हैं, माफ़ करिएगा, और माँ बाप में ही जाते हैं, बस वही है। तो ये लोग हैं नहीं तो मैं सोचा चलो अब इस तरह सही कर देती हूँ, थोड़ा बहुत जो भी काम बच रहा है वो कंप्लीट कर देती हूँ। और वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि आप लोग देखते नहीं, पता चल जाता है, वो ड्यूरेशन देख के पता चल जाता है कि कितना कम है, आ, वीडियो का। तो थोड़ा देर कम से कम चार से पाँच मिनट तक वीडियो देख ही लिया करिए अगर देख रहे हैं तो। बहुत सारे लोग वीडियो को पूरा ही देखते हैं, मुझे पता चल जाता है।
कमेंट से, बातों से, इस तरीके से। तो देखिए अभी कंबल ना हल्का फुल्का कभी रात में ऐसे ठंडी लगने लगती है ना तो ओढ़ते हैं, वरना कंबल की भी ज़रूरत नहीं है। अभी यहाँ पे ठंडी बिल्कुल भी नहीं है, दिन में तो मतलब गर्मी जैसा हो गया है।
हम जा रहे हैं पूड़ी सब्जी खाने के लिए। बनारस की फेमस पूड़ी और सब्जी हर गली में मिलेगी, हर जगह पे मिलेगी आपको। कहीं भी आप को किसी भी आप मोहल्ले में जाओ तो आपको मिल जाती हैं। मैं सोचा चलो शेयर करती हूँ। कल का ब्लॉग मैंने वहीं पे ख़त्म कर दिया था अस्सी घाट पे ही, तो सोचा कि चलो इसको कंटिन्यू करते हैं। क्या खाई हो?
अरे का खैनी है, समोसा तो खैनी है।
काहे तुम समोसा खा के मुंह चोखा नहीं बना लिया?
गन्नी पूरी खाए।
हाँ, लेकिन पूरी सब्जी ख़त्म हो गया था, समोसा खिला दिए।
हमरे बारे में खत्म हो गया उनका।
समोसा खा के मुंह चोखा नहीं है।
वीडियो बनता है।
काहे के बंद करी वीडियो?
दलिद्दर घूमत
जाते।
गुड मॉर्निंग। तो आज है दूसरा या तीसरा दिन, तीसरा दिन है शायद बनारस में हमारा। और ऐसे ना मैं नेल पेंट छुटा रही थी ना, खून से एकदम गंदे हो रखे हैं। नेल पेंट रिमूवर जो होता है ना वो मैं लेके ही नहीं आई यहाँ पे, क्योंकि एक दो दिन तीन दिन के लिए ऐसे करके आते जाते रहते हैं, तो लेके नहीं आती मैं उतना सारा सामान। और इन लोगों के पास तो है ही नहीं, आ, बहुत कम होता है कि ये लोग नेल पेंट वगैरह लगाएं। और मेरी जांचें वगैरह हुई हॉस्पिटल में, तो रिपोर्ट आ जाएगी आज। तो ये आ रहे हैं आज लेने के लिए, मतलब हमें ले जाएंगे और मतलब दिखाने के लिए डॉक्टर को। देखिए पूरी आंखें एकदम सूजी सूजी सी पड़ी हैं। गई थी कल पार्लर में, वहाँ पे आंटी जी बोल रही थी अरे बाप रे शांति तेरे को क्या हो गया है, तू कैसी हो गई है, एकदम ऐसे करके, मतलब बहुत मानती हैं आंटी जी। तो फिर वो पूरा एकदम समझा रही थी तेरी बॉडी में पूरी स्वेलिंग हो गई है, तेरे को हीमोग्लोबिन की कमी साफ दिख रही है। फिर उन्होंने डॉक्टर रिकमेंड करा था, तो हम ले हम लोग जाके दिखा के आए हैं। और मैंने सोचा चलो मैं थोड़ी सी बात करके आप सबको अपडेट कर देती हूँ। तो आ, कुछ लोगों को ऐसे कमेंट करने की एकदम आदत सी हो जाती है कि मुंह उठा के रोज़ रोज़ चली आती हो, कितनी बेशरम हो, अपनी बहनों का ज़िंदगी खाने पे तुली हो, उनको पढ़ाई लिखाई में तुम डिस्टर्ब करती हो, ऐसे वैसे। तो ये आ, मेरी बहन का एग्ज़ाम था अभी, और उसका एग्ज़ाम है अभी, तो ही मैं आई हूँ ताकि मैं जो दूसरे काम हूँ वो ख़त्म कर देती हूँ, तो उन लोगों को पढ़ाई में मन लगता है, टाइम से चीज़ें मैं करती हूँ, ना कि मैं इसलिए नहीं आती कि उस, उनको मैं डिस्टर्ब करती हूँ। और मेरे ये उनके बीच की बात है, तो फिर इतनी ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे पता है कि मेरे बच्चों के लिए क्या सही है, क्या चीज़ें गलत है, मुझे कब उनके पास आना चाहिए, कब नहीं आना चाहिए, मुँह उठा के बेशरम हो, ये हो वो हो। तो ऐसे लोगों को तो मैं यही कहूँगी कि अपने
एक जी बी डेढ़ जी बी का जो नेट करते हो आप लोग, भरवाते होंगे महीने का, वो क्यों मुझे देख के आप लोग टाइम वेस्ट कर देते हो और अपना नेट भी खर्चा करते हो? इससे बेहतर है कि आप लोग ना देखा करो, क्योंकि ऐसे लोगों की तो मुझे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ऐसे व्यूवर्स की जो मतलब इस तरीके की मन में इतनी सारी चीज़ें भर के रखे पड़े हैं और जबकि किसी से कोई पर्सनली वो भी नहीं होती है कि चलो जाने दो, हम किसी को बहुत पर्सनली जान रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है ये लोग वही लोग होते हैं जो हमें जान रहे होते हैं, जो हमें कष्ट पहुंचाने के लिए एकदम सोच के ही रहते हैं। मतलब यहाँ पे आ, फिर कुछ लोग ये पहनती हो वो पहनती मेरी मर्ज़ी कि मैं क्या पहनूंगी क्या नहीं पहनूंगी। Gaonkishanti हो तो मैं सूट नहीं करता। तो मैं उन लोगों को यही बोलना चाहूँगी कि अपने गांव देखा ही नहीं या तो फिर या तो आपने देखा ही नहीं कि गांव में बहुत सारी चीज़ें जो शहरों में नसीब नहीं होती। और रही बात पहनने ओढ़ने की, तो ऐसा कहीं नहीं लिखा कि गांव के लोग अच्छे कपड़े नहीं पहन सकते, गांव के लोग कुर्ती नहीं पहन सकते, जीन्स नहीं पहन सकते या फिर अपने पसंद के। ये गांव और शहर की बात नहीं होती है। तो gaonkishanti का कोई ये नहीं है कि वो साड़ी में ही प्रॉपर दिखेंगे आपको। मैं हर चीज़ पहनने में कंफर्टेबल हूँ, मेरी फैमिली मुझे हर चीज़ अलाउ करती है। और बात फैमिली के अलाउ की नहीं है, हमारे संविधान में हमें पहनने ओढ़ने खाने बोलने हंसने खेलने की बराबर की आज़ादी दी है, महिलाएं हैं या पुरुष हो। तो थोड़ा सा पढ़ाई कर लीजिए। ऐसे लोग, मैं सारे लोगों को नहीं बोल रही हूँ, मेरे से बहुत सारा प्यार करते हैं। अभी आप वीडियो देखेंगे कुछ ऐसा हुआ और न्यूज़ वाला वीडियो देख के तो वो न्यूज़ में आया था, हम लोग वहाँ पे गए और वो वीडियो मैं आगे लगा दूँगी। मैं तो वो आ, सोची थी कि एडिटिंग में हटा दूँगी क्योंकि मैंने डाल दी छोटी सी क्लिप, बट मैं करूँगी। तो उन्होंने हमसे बात करी थी, बट वो चीज़ें अब टीवी पे कैसे कैसे कितनी बार दिखाई गई, अब तो या तो मैं पूरा दिन बैठ के देखूं। और हम लोग का जो गाना था तो ऐसा नहीं था कि मैं किसी पार्टी को वहाँ पे सपोर्ट कर रही थी, बट हमें अच्छा लगा क्योंकि हमारे जो राज्य है या फिर हमारा जो देश है उसमें जो भी पार्टियाँ जीतती हैं तो ये होता है कि हम अपने तरीके से अपने जो राज्य के मुख्यमंत्री हैं उनको हमने बधाई दी। कोई भी जीते, कोई वैसा नहीं है कि मैंने इनको सपोर्ट किया उनको सपोर्ट किया। वहाँ पे लोगों ने मुझे पहचाना कि अरे आप gaonkishanti में ज्वाइन करें, तो हम लोग बैठे और जी न्यूज़ पे हम लोग आए भी, तो बहुत खुशी हुई, एक अलग हुई और बहुत सारे लोग आए, मैं ही कोई नहीं थी वहाँ पे, तो अच्छा सा लगा हमको। आ, बाकी ये था और कुछ नहीं था। तो मैं सोचा कि बात करना बहुत ज़रूरी है, इससे पहले की बातें कोई बिगड़े या फिर कोई चीज़ दिमाग में है। कोई ये नहीं है कि ये पार्टी वो पार्टी, मेरे चैनल पे कभी इस तरीके की चीज़ें नहीं हुई हैं, बट वो चीज़ सिर्फ एक न्यूज़ वहाँ पे आज तक भी कवर कर रहा था। लेकिन जब हम जैसे निकले ना आज तक दसासों में जो घाट है ना वहाँ के लिए निकला और हम लोग अस्सी पे बैठे थे क्योंकि हमारे आसपास है, तो फिर हम लोग अक्सर ही मतलब हर दो दिन पे जाया करते हैं, बैठा करते हैं, अच्छा लगता है।
तो ये तो थी मेरी आज की वीडियो और ये दो तीन दिन की वीडियो थी मतलब थोड़ा क्लिप इधर से, थोड़ा क्लिप उधर से। कहीं बाहर घूमने उमने का ज़्यादा मैंने नहीं अभी डाला है। अब से कंटिन्यू करूँगी तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा आप कौन सी बनारस की जगह है जो घूमना चाहेंगे। और अभी मैं जा रही हूँ नहाने, क्योंकि अभी मेरे जाना है, मुझे मैंने बताया था आपको डॉक्टर के पास और मेरे हस्बैंड भी आएंगे थोड़े टाइम के बाद, वो चल दिए हैं वहाँ से तो जल्दी से फटाक से तैयार वार हो जाती हूँ मैं। और मैं मिलूँगी आप सबसे एक अगले बहुत ही अच्छे वीडियो के साथ। देखिएगा, आप सबको बहुत अच्छा लगेगा। और मैंने जो भी चीज़ें बोली, मैंने उन्हीं लोगों के लिए बोली जो ऐसा कहते हैं, बाकी मैंने सबके लिए नहीं बोली हैं। और कभी-कभी कोई चीज़ें क्लियर करनी ज़रूरी हो जाती है, वरना वो गलत फहमी ना बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, इसलिए मैंने इन सब चीज़ों को क्लियर किया। तो हम मिलेंगे आप सबसे अगले वीडियो में और उम्मीद करूँगी कि इस तरीके की चीज़ें अभी नहीं होंगी। और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर बताइएगा। जा रही हूँ अपने काम ख़त्म कर लूँ और फिर यहाँ से एक नए ब्लॉग की स्टार्ट करेंगे।